है अगाइज आज हम करने वाले हैं एक बहुत ही यूनिक टाइप का मेक्रो लेंज का रिभियो यह बीटा मुवी मेक्रो लेंज मतलब जो आता है वीडियो केमरा जाते हैं सोनी का या फिर कोई दुसरे ब्रांड्स का उसका फ्रंट पार्ट होता है उसको तोड़ के यह वाला बनाया गया है यह हैंड मेड लेंज है थोड़ा सा हैबी है जो नर्मल मेक्रो लेंज है लेकिन इसका जो अटेज सार पाता है और बहुत ही अच्छा मेक्रो और फूट आता है चलिए सुरू करते हैं ब्यूटिफिल जगा में फोफुली हमको कुछ मेक्रो शॉट्स मिल जाए अच्छा वाला यह लेंज के उपर में एक यूबी फिल्टर है जो कि आपका ओरिजिनल लेंज को प्रोटेक्ट करता है यह है इसका यूबी फिल्टर ग्लास का कुछ काम नहीं है यह बस एक फ्लाट ग्लास है यूबी फिल्टर है तो आप इसको हटा देंगे तो भी आप मेक्रो लेंज से सूट कर सकते हैं कर सकते हैं कर लग कर दो दो जाल कर दो is to be a new and स्वड़न अंधा है तो जो जो खो जो यह झाए स्वड़न झाल कर दो स्वड़न कर दो कर दो कर दो झाल झाल यह होल्डर को भी एटेज करना बहुत ही जी है यहां पे एक नॉब दिया गया है जिसको आप यहां पे डिला करके यहां पे अपना मेन कैमरा में सेट कर सकते हैं अराम से तो इसको बस गुमा दिजे और यह वाला पार्ट एडजस्ट हो गया तो यह जो लेंस से हो यह एक हो यहां हो यहां हो कहीं पे भी हो आप इस लेंसको लगा सकते हैं वैसे आप चाहें तो इस लेंसको भी खोल सकते हैं निपड़े के तरफ से बट इसको कोई फायदा नहीं है क्योंकि इसका जो ईड़र है बहुत फोल्डोमोड में वीडियो मॉड में यह является फूल तो इसका पूरा फूल फ्रेम आपका आउट-ुट मिल जायेगा आप यजिससे देख सकते हैं यहां पर कितना beautiful जोगा तहीं हैं तो इसका देख सकते हैं इसका जो ना फोकॉस से बहुत ही बढूल 10 शं सकते हैं इतना बड़ा चीज को यह फूकस में रख सकता है तो यह जो लैंस से यह बोहत ही बढ़िया है एक बटर्फलाइं स्ट लेने के लिए या फिर चाल लेने के लिए या फिर फ्लावार यह लैंस को stay Dodge में कवर करने के लिए एक प्रांट वोड भी आता है लेंज का कै आता है, जिसमें हम आप फ्रन्ट का ये लेंज को कवर कर सकते हैं शतरा का तो आज के लिए ईतना ही जैसे कि आप इसका वीडियो स्ट्स देख रहे हैं कैसा आॉट पूट आता है मुझे नीचे कमेंट करके बताईए कि कैसा उटपुट आया कैसा लगा यह लेंस और अगर उसका कुछ ज्यादा जानकरी चाहिए इसके बारे में तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं नीचे में और वह वाला टेस्टिंग में ले आऊंगा नेक्स्ट वीडियो में इसका प्राइस है अराउंड 10,000 रुपीज तो कर दो